है गाईज आजकी इस नए वीडियो में आप सब लोगों का स्वागत है आजकी इस वीडियो में आप लोगों कुछ डिफरेंच जीज दिखाने वाला हो Wi-Fi connection या broadband connection बहुत से लोगे पास available है लेकिन हर किसी के घर में power backup का system available नहीं है main problem है इसका price बहुत जादा होता है इसके बज़े से हर को इस system को खड़ीद दीबा तो हम लोग जो इंटरनेट को use करते है use करते करते कमी भी electric चला जाता है तो हमारे घर में जो Wi-Fi router है वो बंद हो जाता है इसके बज़े से internet भी बंद हो जाता है कैसे हम लोग इंटरनेट को use कर पाए इसके जो problem है इसका solution आज किस वीडियो में हम लोग देखने वाले है तो वाज आप लोग देख सकते हैं मेरे पास टूटल डो router है यह जो यूलो कलर का केविल है यह मेरे internet केविल है यह गिगा फाइवर है यह गिगा फाइवर फाइवर को क्रण्वर्ट करता है रज-ra確 आजokus मैने अब लोग को जैसे बताया था यह एक internet केविल है जो गिगा फाइवर है यूस से कॉनेक्ट हुआ मेरे konvर्टर में उसके बाद रज-री-फाइवर है यह एक power cable है तो यह RJ45 cable connect हुआ है मेरे main router पे यहाँ पर connect हुआ है यह एक power cable है और दोनो power cable में दोनों में boost converter लगा हुआ है और इसका connection किया है एक power bank से और मैं इस power bank को charge कर रहा हूँ यहाँ पर एक adapter है इससे मैं charge कर रहा हूँ तो मैं इसको open भी कर दूँगा फिर भी मेरा internet चलता रहेगा मेरा जो router है बंद नहीं होगा तो मैं इसको open कर देता हूँ उसके बाद आप लोग देख सेकते हैं मेरा जो router है अभी भी चल रहा है और मेरे power bank पे यह भी line है क्योंकि इसमें full charge है और यह 4-5 hour तक चलता है तो अब भी ऐसा same power bank system को बनाना चाहते हूँ तो इस वीडियो को continue करो मैं आपको बताऊंगा कैसे ऐसा system बनाते हैं उससे पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe करो bell icon भी click करो all please click करो हर वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए लेकिन उससे पहले हम लोग जान लेते हैं system के अंदर मैंने consequence device का use किया है सबसे पहले हम लोग को जरूत होगा एक power bank का उसके बाद जरूत होगा DC to DC step up boost converter एक circuit port का और उसके बाद जरूत होगा power bank को charge करने वाला एक adapter एक USB के बिल का यह पर मैंकि और एक चीज के जरूत होगा वो है एक DC के बिल यह पर power bank का क्या काम है आप लोग को पता है लेकिन जो boost converter है इससे हम लोग क्या कर सेकते हैं हम लोग जान लेते boost converter का हम लोग use इसलिए करेंगे कि हम लोग जो voltage है उसको increase कर पाए इसका जरूत होगा इसलिए क्योंकि हम लोग कोई भी company का Wi-Fi router यूज करें वो 12V का या 9V का होता है लेकिन हम लोग जो power bank यूज करते हैं इससे सिब 5V आउटपुट आता है तो उसको increase करने के लिए हम लोग इस DC to DC boost converter का यूज करेंगे तो यह जो system में इसको बहुत ही easily बना पाएंगे लेकिन उससे पहले आपको पता लगाना होगा आप जो company का router यूज कर रहे हो उसमें आपको कितना volt input देना पड़ता है आपका 9V का है तो भी कोई problem नहीं है आपका 12V का है तब भी कोई problem नहीं है एन एक चीज है जो भी product है उसका link वीडियो की description box में मिल जाएगा mainly आपको जो boost converter है DC to DC इसका link आप लोग की description box में आप लोग को मिल जाएगा आप लोग खड़िच सेकतो क्योंकि इसके बिना कोई भी काम complete नहीं होगा तो यह आप लोग को बता दू कैसे connection करना है तो सबसे पहले आपको जो power bank है power bank को connect करना होगा आपका जो DC to DC step आप जो board है उसके साथ जिस साथ में input है उस साथ में आपको connect कर देना है और जो opposite side है जहां से output आएगा वह पर आपको DC cable है इसको connect कर देना है and voltage जो set करना है उसको आपको set कर लेना है 9V है या 12V है उसमें set कर लेना है उस board के अंदर ही option है आप set कर सकते हो उसके पाद आपका जो DC cable है उसको आपका जो router है Wi-Fi router है उसके साथ connect कर देना है आपके पास दो router है दोनों में different voltage है तो आपने वीडियो के अंदर देखा होगा मैंने 2 board यूज़ किया है इसका main reason है मेरा जो पहला बहला router है वो 12V का है और जो second router है वो 9V का है इसके लिए मुझे 2 board यूज़ करना पर रहा है आपके पास 2 router है दोनों में same voltage है तो आप एक board से भी काम चला सकते है आपको दोनों board का ज़रूत नहीं है एक board से भी आपका काम बन जाएगा ये complete हो जाने के बाद आपका जो power bank है इसको भी तो charge करना है इसके लिए आपको क्या करना होगा आपका जो adapter है उसके साथ USB की बिल connect करके आपका power bank पे connect कर देना है उसके बाद आपको power series on कर देना है तो आपका power bank भी charge होगा और power bank के थूरू आपका जो router है वो भी चलता रहेगा कभी भी electric चला जाता है तो आपको tension लेने की जुरूत नहीं है आपका power bank में जो charge है उससे आपका router चलता रहेगा और एक चीज में आपको बता दू मैंने जो system बनाया था इसके अंदर मैंने 10,000 image का power bank यूज किया है तो मैंने backup time चेक किया है मुझे 4 hours का backup time मिला था तो यह पर आप जितने ज्यादा image का power bank यूज कर पाओगे आपका backup भी उतना ज्यादा मिलेगा और एक चीज में आपको बता दू आप ऐसा जितनी भी system में आपको बता या आप बना नहीं सकते हो या आप बनाना नहीं चाते हो तो इसका alternate भी available है online पे इसका भी same related एक device आते है एक power bank आता है जिसके जरीए आपका जो router है उसको आप चला सकते हो उसका link वीडियो के description box में मिल जाएगा उस device का price 1900 के आसपास है तो आप खड़िदना चाते हो तो आप खड़िद सकते हो तो आपको इतना tension करनी की जुरूत नहीं है और एक चीज है जो Amazon पे available मिलता है उसको भी आप power bank के साथ connect करके आपका जो router है उसको power दे सकते आपका router को इसका price भी 400 से 600 के अंदर आता है इसके अंदर भी दो कैटेगरिका के भी लाता है ये के 9V का एक 12V का तो पहले आपको check कर लेना होगा कितने वोल्ट का आपका router है दोनों device का link मैं वीडियो के description box में दे दूँगा आप check कर सेकते हो आपको पसंद आया तो खरीट सेकते हो तो वैस आप लोग को इस वीडियो के जरीए कोई भी अच्छा information मिलाए तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए उसके साथ साथ फ्रेंड और फेलिट मेंबर को शेयर करना मत बूलियेगा और आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल अकोन पर क्लिक कर दीजिए हर दिने से नएने वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हैं